आ गई है वीक सेवन की Online TRP Report. तो चलिए जानते हैं कौन से हैं वो टॉप ट्वेंटी शोज जिनको कि ऑनलाइन सबसे ज़्यादा देखा गया है। नंबर ट्वेंटी पर आया है कलर्स का सीरियल ससुराल सिमर का सीजन टू, जिसने हासिल किए हैं three point five rating points. यह शो टॉप ट्वेंटी में बना हुआ है। लास्ट वीक शो नंबर एटीन पर था। नंबर नाइनटीन पर आया है स्टार भारत का शो तेरा मेरा साथ रहे, जिसने हासिल किए हैं फाइव पॉइंट ज़ीरो रेटिंग पॉइंट्स। अब यह शो Online TRP में काफ़ी अच्छी रेटिंग्स ला रहा है। नंबर एटीन पर आया है एनडीटीवी का शो भाभी जी घर पर हैं, जिसने हासिल किए हैं seven point zero rating points. Online TRP में यह शो हमेशा ही अच्छा परफॉर्म करता रहता है। लास्ट वीक शो नंबर फिफ्टीन पर था। नंबर सेवनटीन पर आया है जी टीवी का शो मीत, जिसने हासिल किए हैं nine point zero rating points. Ashi Singh star यह शो लास्ट वीक भी नंबर सेवनटीन पर ही था। नंबर सिक्सटीन पर आया है सोनी टीवी का शो जगन्नाथ और पूर्वी की दोस्ती अनोखी, जिसने हासिल किए हैं ten point zero rating points. Show की BARC TRP अच्छी नहीं आई, लेकिन Online TRP में यह शो अच्छा परफॉर्म कर रहा है। नंबर फिफ्टीन पर आया है कलर्स का सीरियल छोटी सरदारनी, जिसने हासिल किए हैं twelve point zero rating points. यह शो दोनों तरह की TRP अच्छी ला रहा है। लास्ट वीक शो नंबर थर्टीन पर था। नंबर फोर्टीन पर आया है स्टार प्लस का शो ये है चाहते, जिसने हासिल किए हैं thirteen point zero rating points. Abrar Qazi, Sargun Kaur Luthra star यह शो लास्ट वीक भी नंबर फोर्टीन पर ही था। नंबर थर्टीन पर आया है कलर्स का सीरियल उडारियाँ, जिसने हासिल किए हैं फोर्टीन पॉइंट ज़ीरो रेटिंग पॉइंट्स। यह शो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। लास्ट वीक शो नंबर ट्वेल्व पर था। नंबर ट्वेल्व पर आया है सोनी टीवी का शो धड़कन जिंदगी की, जिसने हासिल किए हैं sixteen point zero rating points. Online TRP यह शो अच्छी ला रहा है। लास्ट वीक शो नंबर इलेवन पर था। नंबर इलेवन पर आया है स्टार प्लस का शो गुम है किसी के प्यार में, जिसने हासिल किए हैं एटीन पॉइंट ज़ीरो रेटिंग पॉइंट्स। इस हफ्ते शो टॉप टेन से बाहर हो गया है। लास्ट वीक यह शो नंबर टेन पर था। नंबर टेन पर आया है सोनी टीवी का show the Kapil Sharma show, जिसने हासिल किए हैं nineteen point zero rating points. Online TRP यह शो भी अच्छी ला रहा है। लास्ट वीक शो नंबर एट पर था। नंबर नाइन पर आया है कलर्स का शो फना इश्क में मर जावां, जिसने हासिल किए हैं twenty one point zero rating points. Time slot की वजह से यह शो BARC TRP अच्छी नहीं ला रहा। Online TRP शो की अच्छी आ रही है। नंबर एट पर आया है जी टीवी का शो कुमकुम भाग्य, जिसने हासिल किए हैं twenty four point zero rating points. अब यह शो लगातार टॉप टेन में बना हुआ है। लास्ट वीक शो नंबर सेवन पर था। नंबर सेवन पर आया है जी टीवी का शो कुंडली भाग्य, जिसने हासिल किए हैं twenty seven point zero rating points. इस शो की भी दोनों तरह की TRP काफ़ी बेहतरीन आ रही है। नंबर सिक्स पर आया है जी टीवी का ही शो भाग्य लक्ष्मी, जिसने हासिल किए हैं twenty eight point zero rating points.
Online TRP में यह शो इस हफ्ते जी टीवी का नंबर वन शो बना है। नंबर फाइव पर आया है सब टीवी का शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा, जिसने हासिल किए हैं thirty point zero rating points. इस हफ्ते शो को दो पायदान का नुकसान हुआ है। लास्ट वीक यह शो नंबर थ्री पर था। नंबर फोर पर आया है सोनी टीवी का शो बड़े अच्छे लगते हैं सीजन टू, जिसने हासिल किए हैं thirty four point zero rating points. Online TRP में यह शो काफ़ी कमाल का परफॉर्म कर रहा है, लगातार टॉप टेन का हिस्सा है। नंबर थ्री पर आया है कलर्स का पॉपुलर शो Naagin 6, जिसने हासिल किए हैं thirty eight point zero rating points. यह इस शो की ओपनिंग TRP है और शो ने काफ़ी धमाकेदार परफॉर्म किया है, लेकिन ऑडियंस इस शो की BARC TRP का ज़्यादा इंतजार कर रही है। नंबर टू पर आया है स्टार प्लस का शो ये रिश्ता क्या कहलाता है, जिसको मिले हैं forty point zero rating points. इस हफ्ते यह शो नंबर टू पर आ गया है। शो पिछले कुछ हफ्तों से नंबर वन पर बना हुआ था। नंबर वन पर एक बार फिर से वापस आ गया है अनुपमा, जिसने हासिल किए हैं forty one point zero rating points. यह शो पिछले कुछ हफ्तों से नंबर टू पर चल रहा था। तो ये है वीक सेवन की Online TRP Report. अगले हफ्ते कौन सा शो बन सकता है नंबर वन? अपनी ओपिनियन दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।